ये वही सोच सकते हैं जो Tukde Tukde gang के समर्थक हों। मणिपुर और महिलाओं की इनको चिंता नहीं, मीडिया की सुर्खियों में बने रहना चिंता है। क्या आपको राजस्थान की महिलाओं की कोई चिंता नहीं? आप भेद मणिपुर में और राजस्थान में करते हैं, आप भेद मणिपुर में और बंगाल में करते हैं, आप भेद मणिपुर और बिहार की महिलाओं में करते हैं। क्या कोई Bharat Mata का सपूत अपनी मां के टुकड़े टुकड़े की बात सोच सकता है? Bharat Mata की हत्या की बात सोच सकता है? ये वही सोच सकते हैं जो Tukde Tukde gang के समर्थक हों, मध्यरात्रि उनका समर्थन करते हों और बाद में Tukde Tukde gang को अपनी पार्टी में शामिल करवाते हों और अब उनको बड़ी-बड़ी जिम्मेदारियां देते हों। मणिपुर और महिलाओं की इनको चिंता नहीं, मीडिया की सुर्खियों में बने रहना चिंता है। कितना खराब से खराब बोले ताकि मीडिया की सुर्खियों में बने रहे। श्रीमान राहुल गांधी जी Bharat Mata की मृत्यु की कामना करते हैं, इस तरह की बोलबाणी। और यही नहीं, ये लोग, ये लोकतंत्र और संविधान की हत्या की बात। मैं तो कहूंगा इनके मन में जो है उनके कृत्य में भी नजर आता है। और कहीं ना कहीं वो शब्द जो है, जो भाषा है, वो साफ दिखाती हो, चाहे देश के बाहर है या देश के अंदर है, देश को बदनाम करने वाली है। अगर श्रीमान राहुल गांधी जी आप सदन में तो 10 मिनट भी नहीं रहते, आप आए, भाषण दिया, आप चले गए। बांसवाड़ा तो आप चले गए लेकिन भीलवाड़ा नहीं गए। क्या वहां की बेटियों की हत्या, वहां की महिलाओं के साथ रेप होना, क्या आपको राजस्थान की महिलाओं की कोई चिंता नहीं? आप भेद मणिपुर में और राजस्थान में करते हैं, आप भेद मणिपुर में और बंगाल में करते हैं, आप भेद मणिपुर और बिहार की महिलाओं में करते हैं। और अगर मणिपुर की मैं बात करूं तो नफरत के बीज किसी ने बोए थे तो श्रीमान राहुल गांधी जी के परिवार ने, इनकी पार्टी ने बोए थे। पूरे नॉर्थ ईस्ट में जो आज जो नफरत देखने को मिलती है वो किसी और की दी हुई नहीं, नेहरू गांधी परिवार और कांग्रेस पार्टी की है। जब ये जवाब नहीं दे पाए सदन के अंदर कि कैसे अपने वोट बैंक की राजनीति के लिए नेहरू जी, इंदिरा जी, राजीव जी, फिर मनमोहन जी, सोनिया जी, राहुल गांधी जी, ये एक के बाद दूसरे ने पूर्वोत्तर को जलने के लिए छोड़ दिया। अरे श्रीमान राहुल गांधी जी, देश को जवाब दीजिए, उन्नीस सौ बासठ में पंडित नेहरू जी ने तो असम को टाटा बाय बाय बोल दी थी। My heart goes out to Assam, to the people of Assam. आप तो उसी दिन छोड़ के बैठ गए थे। आपके लिए देश का कोई टुकड़ा चला जाए आपको कोई फर्क नहीं पड़ता। अक्साई चीन का एरिया चलेगा आपको तब भी कोई फर्क नहीं पड़ा। आप हिंदू चीनी भाई भाई करते रहे और अब भी जाकर आप राजीव गांधी फाउंडेशन में उसी चाइना से पैसा लेते हो और देश को जवाब नहीं देते हो।